लोग पूछते हैं, स्वामी जी सेक्स कितनी बार करना चाहिए? मैं ये कहता हूं, सेक्स मत करो, संभोग करो। हमारे ayurveda में कितना प्यारा शब्द है, संभोग। वो भोग जो दोनों ने मिलकर किया, वो भोग जिससे तृप्ति हुई, वो भोग जिससे शांति मिली, वो भोग जिससे हमारे बच्चे उत्पन्न होते हैं, वो भोग जिससे जीवन जीने का पूर्ण आनंद आता है। तो संभोग तो जितनी बार करो उतना ही अच्छा, उतना ही फायदेमंद, क्योंकि आप गृहस्थ जीवन जी रहे हैं, आप संन्यास्त नहीं हैं। आपको जीवन भी जीना है, आपको बच्चे भी पैदा करने हैं, आपको काम भी करना है, बिजनेस भी करना है, धंधा भी करना है, नौकरी पे भी जाना है, आपको शरीर भी संभालना है और घर भी संभालना है, बच्चे भी संभालने हैं। तो ये तो एक तृप्ति है, ये तो हम दो का मिलन करवा के परमात्मा ने सृष्टि को चलाने का चक्र बनाया है। और इसमें जितना आनंद व्यक्ति को महसूस होता है, दुनिया के सारी चीजें इसके सामने फीकी पड़ जाती हैं। आपको दुनिया में किसी चीज में भी इतना आनंद, इतनी तृप्ति, इतना सुकून नहीं मिला होगा जो संभोग करने के बाद मिलता है। और संभोग तो दो दिलों का मिलन नहीं, दो आत्माओं का मिलन भी है। दोनों उस प्रेम की गंगा में नहा जाते हैं। सेक्स ना करके अगर आप संभोग करते हैं तो आपको अपने आप ही समझ आ जाएगा कितनी बार करना है, कितनी बार आपकी पत्नी को संतुष्टि मिलती है, कितनी बार आपको संतुष्टि मिलती है। चाहे जीवन भर करो, इसमें कोई बुराई थोड़ी है, ये तो प्राकृतिक है, अच्छा है आपकी हेल्थ के लिए, आपके परिवार के लिए, आप दोनों के प्यार की कड़ी को पिरोकर रखने के लिए, आपकी जिंदगी मस्ती भरी प्रेम को पूरी तरह से एक दूसरे को अभिव्यक्त करने के लिए तो बहुत अच्छा है। इसे तो जितनी बार मर्जी करो कोई बुराई नहीं है। लेकिन आप इसे फ्रस्ट्रेशन की तरह, या आप जैसे कई लोग कहते हैं मैं दिन में 3 बार, 4 बार, 5 बार, 6 बार ऐसे करूंगा, और वो अपनी शक्ति का प्रदर्शन दिखाते हैं कि मैं बीवी पर रंग जमा दूं, मैं पत्नी को दिखा दूं मैं कितना बड़ा तुर्रम खान हूं। ऐसे नहीं, आपने सिर्फ ये करना है, उसे भी आनंद आए, आपको भी आनंद आए, वो भी जीवन सुखी जिए, आपका वैवाहिक जीवन भी सुखी रहे। तो आप जितनी बार मर्जी करो, जैसे एक आदमी दंड बैठक लगाए और एक बार में इतनी ज्यादा लगा ले कि बाद में 7 दिन तक, 10 दिन तक हाथ पैर सूज जाएं और बाद में इतनी हड्डियां दर्द करती रहें कि बाद में किसी काबिल ना रहे, या एक ही बार में इतनी दौड़ लगा ले कि बाद में 7 दिन तक दौड़ने के काबिल ना रहे, तो उतना करने का क्या फायदा। आप रोज दौड़ लगाओ और दौड़ लगाने के बाद आपके शरीर में फ्रेशनेस आ जाए, आपका शरीर खिलखिला जाना चाहिए। आप चाहे हफ्ते में दो बार करो, चाहे तीन बार करो, चाहे चार बार करो, चाहे पूरा हफ्ता करो, उसमें कोई बुराई नहीं। लेकिन एक ही दिन में पूरा रंग जमाने के चक्कर में ऐसा ना हो कि बाद में आपका शरीर चुसे हुए आम की तरह हो जाए, ऐसा ना हो कि हड्डियां किड़किड़ाने लग जाएं, ऐसे ना हो कि छाती जो है उसकी हड्डियां गिन लो, पसलियां गिन लो, ऐसे ना हो कि मुंह के जो गाल हैं वो पिचक जाएं और नींबू जैसे निचुड़ जाता है आपका शरीर निचुड़ जाए। तो आप वैसे कोई किसको दिखाना है, किस चीज का प्रभाव जमाना है, कौन सी अपनी मर्दाना शक्ति दिखानी है? ये तो आनंद की अनुभूति है, ये तो अपने पार्टनर को सेटिस्फाइड करना है, ये तो दोनों का मिलन है, ये तो दोनों की तृप्ति है। इसको पूजा प्रार्थना की तरह करोगे तो जीवन भर सुखी रहोगे। वैवाहिक जीवन ऐसा बीतेगा कि आप कहोगे जिंदगी जीने का आनंद आ गया। और कौन सी बहुत ज़्यादा जल्दी है कि आज ही सब पर रंग जमा कर दिखा देना है। इसलिए इसे तृप्ति के अकॉर्डिंग करो, इसे संतुष्टि के अकॉर्डिंग करो, इसे एनर्जी के अकॉर्डिंग करो। जितनी आप में ताकत है, जिससे आपको लगे कि डबल मजा आ गया। मजा तब है जब आप इस आनंद को प्राप्त करें, जब आप संभोग करें तो उसके बाद आपका शरीर आनंद से, शक्ति से, ऊर्जा से भर जाना चाहिए, ना कि खाली हो जाना चाहिए। तो अगर आप संभोग के तरीके से करोगे तो हर बार ऊर्जा भरती जाएगी और आपका जीवन सुखी, सुखमय वैवाहिक जीवन होगा।